नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित। इस वीडियो में हम सेवन्थ क्लास के कीवर्ड के बारे में डिस्कस करेंगे। लेसन मैंने डिस्कस कर लिया हुआ है, यदि आपने नहीं देखा है तो उसको चैनल पर जाकर देख लीजिए। अब यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कीवर्ड जो हैं हमारे। पहला है Absorption. Absorption हमारा क्या होता है, जो खा, हमने खाना खाया है उसको हमारी बॉडी ने पूरी तरह से ग्रहण कर लिया, उसी को Absorption कहते हैं। दूसरा है Amino acid. Amino acid जो है प्रोटीन, हम प्रोटीन में जो हम प्रोटीन लेते हैं उसका जो है Amino acid में बदल जाता है, उसी को सिंपल सब्सटेंस में बदल जाता है, उसी को Amino acid कहते हैं। Amoeba क्या होता है? Amoeba होता है कि सिंगल स्ट्रक्चर सेल होता है, सेल होता है इसमें, जो कि ये पॉन्ड में पाया पाया जाता है। ये एक ऑर्गेनिज्म है। Assimilation है क्या है कि जो हमने खाना खाया उसका हमारा सेल में यूटिलाइजेशन या सेल में पहुंच जाना, उसी को Assimilation कहते हैं। Bile जूस, Bile हमारा क्या होता है? Bile जूस हमारा प्रोड्यूस होता है Pancreas में, जो कि फैट को पचाने के लिए इस्तेमाल होता है। Buccal cavity हमारा क्या है? हमारा मुंह है, जिसमें हमारा, हमारा क्या मेन रहता है, दांत रहते हैं और tongue रहती है। और यहीं पे सलाइवरी ग्लैंड रहती हैं, जहाँ से सलाइवा निकलता है। Canine क्या होता है? एक ये एक प्रकार का ये दांत है, जैसे मैंने बताया था आपको कि आई सी पी एम था। आई कितना था? दो एक दो तीन था। इसी को हम लोग क्या कहते थे? मेडिकल फार्मूला कहते थे। तो हमारा सी से Canine था, इसी के बारे में डिस्कशन हो रही है यहाँ पे। तो ये टोटल नंबर ऑफ teeth कहते हैं कितने रहते हैं Canine में, इसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार होते हैं ये। इसी तरह जो हैं वो Incisor कितने रहते हैं, इसको भी चार से मल्टीप्लाई, और Premolar को भी चार से और Molar को भी तीन चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे total number of teeth adult में आ जाएंगे। अब हम आगे देखते हैं कि सेल Canine हो गया है, आगे देखते हैं हम Cellulose क्या होता है। Cellulose जो है, जैसे हमारा खाना जो बदल जाता है ग्लूकोज में, वैसे जानवरों का खाना जो घास खाते हैं, घास पत्ते, उनका खाना जो है Cellulose के फॉर्म में बदल जाता है। Digestion क्या हो, भोजन भोजन का पाचन हो जाना, उसी को Digestion कहते हैं। Egestion भी इसी तरह है, जो हमारा भोजन पच जाता है, जो अनएब्जॉर्ब खाना रहता है उसको, जो हमारा एनएस से बाहर निकलता है, उसको Egestion कहते हैं। Fatty acid क्या होता है? Fatty acid जो हमारा फैट है वो सिंपल सब्सटेंस में Fatty acid में बदल जाता है।
Food vacuole क्या होता है? Food Food vacuole में ही जो है खाना उनका स्टोर होता है Amoeba का, और वहीं पे Digestion होती है। Gall bladder क्या होता है? Gall bladder में जो है हमारा Bile जूस जो है वो स्टोर होता है। Glycerol क्या है? Glycerol जो फैट रहता है, हम फैट चीज़ जो खाते हैं, फैट, Fatty acid और Glycerol में बदलता है। इंसी, Incisor, Incisor ये भी एक प्रकार का दांत है जो कि कितने रहते हैं? आठ रहते हैं अडल्ट में। Ingestion क्या है? भोजन को अंदर ग्रहण करना या निगलना, उसको Ingestion कहते हैं। Liver, Liver में क्या क्या रहता है? Liver हमारा जो है राइट साइड पे पाया जाता है पेट के, और यहीं पे जो है हमारा Bile जूस प्रोड्यूस होता है जो कि फैट को तोड़ने में सहायता करता है। Milk teeth क्या होते हैं? Milk teeth जो हैं, ये जो दो साल का बच्चा रहता है, दो साल और छः साल के बीच में जो उसके दांत रहते हैं, छः या आठ साल के बीच में, उसी को हम लोग Milk teeth कहते हैं। इसको टेम्परेरी teeth भी कहा जाता है। Molar क्या होता है? Molar ये भी हमारा दांत का प्रकार है जो कि कितने रहते हैं अडल्ट में? बारह रहते हैं। Permanent teeth क्या होते हैं? Permanent teeth होते हैं जो आठ साल के बाद एक बार हमारे दांत टूट जाते हैं, जो दांत उसके बाद उगते हैं वो हमारे Permanent teeth रहते हैं, वो हमारी ओल्ड एज तक रहते हैं। Oesophagus क्या है? ये फूड पाइप को ही Oesophagus कहते हैं, जिसमें से हमारा खाना जो है हमारे पेट तक, मुंह से पेट तक ट्रैवल करता है। Pancreas क्या है? Pancreas में हमारा जो है सभी प्रकार का जो जैसे कार्बोहाइड्रेट, फूड और प्रोटीन जो है बदल बदला जाता है। जैसे जो है कार्बोहाइड्रेट बदल जाता है शुगर में, और जो है फैट जो Fatty acid और Glycerol में बदल जाता है। उसके बाद प्रोटीन जो है हमारा Amino acid में बदल जाता है। Pancreas में हमारा जो है कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस जो पूरी तरह से है वो सिंपल सब्सटेंस में बदल जाता है। जैसे कार्बोहाइड्रेट बदल जाता है शुगर के फॉर्म में और ग्लूकोज के फॉर्म में। फैट जो है वो Fatty acid और Glycerol के फॉर्म में बदल जाता है। प्रोटीन जो है बदल जाता है वो Amino acid के फॉर्म में बदल जाता है। आगे है Premolar. Premolar जो रहता है ये भी हमारा दांत का प्रकार है। ये कितना रहता है?
ये आठ रहता है अडल्ट में। और Pseudopodia क्या है? ये Pseudopodia होता है जिसमें इसकी सहायता से भोजन जो है वो Amoeba ट्रैप अपना करता है, ट्रैप करता है और इनटेक करता है, इसको Pseudopodia कहा जाता है। Rumen क्या होता है? Rumen जो है, जो गा, गाय रहते हैं, इनके पेट में एक अलग चैम्बर रहता है, उसको Rumen कहते हैं। ये होता मुख्यतः उनमें है जो घास खाते हैं जानवर, उनमें ये Rumen चैम्बर पाया जाता है। आगे Ruminant वही जानवर होते हैं जो घास खाते हैं और घास खाते हैं तो उनमें Rumen चैम्बर पाया जाता है, इसलिए उनको Ruminant कहते हैं। Rumination क्या होता है? जो भोजन को चबाते हैं जानवर या घास को चबाते हैं उनको Rumination कहा जाता है। Salivary gland क्या है? Salivary gland होता है कि हमारे मुंह में पाई जाती है और यहाँ से हमारा सलाइवा निकलता है, जिसको हम लोग लार कहते हैं। जैसे हम लोग सुबह सो के उठते हैं मुंह में काफ़ी लार रहती है, उसी को लार कहते हैं या सलाइवा कहते हैं। विल्ली क्या है? विल्ली जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में छोटी छोटी फिंगर लाइक स्ट्रक्चर रहती हैं जो कि एरिया बढ़ाने का काम करती है। और विल्ली से ही हमारा जो है हमने जो खाना खाया है स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्ब होता है। उस एब्जॉर्ब होने के बाद ये जो है हमारे ब्लड वेसल में जाता है। ब्लड वेसल में जाने के बाद हमारे ये सेल में चला जाता है, फिर सेल हमारा ग्रोथ करता है। यानी कि विल्ली से हमारा क्या होता है, मुख्यतः जो है खाने का Absorption होता है पूरी तरह से सेल में। सलाइवा क्या होता है मैंने बता ही दिया कि लार जिसको कहते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।